Good morning UK जी Open your grammar book page number 22 कल बटा आपको समझाया गया था इसके पहले वाले वीडियो में masculine or feminine gender बताया गया था जो male है वो masculine gender है जो female है वो feminine gender है और male female भी बताया गया था इसे बाथ क्षामपल शुख ख foto हैनों भ़ाई मेलं है बहन शुख कि मेल कर त्पिसूख तो दादा जी गूता है अगी बैसे ये की मेल वह फैमिन्ली कि मैसकुलीन जेंडर दिया है और मैसकुलीन को आपको को निक करने के लिए या जा इसका फैयं मिनेट क्या होगा आपाल कोश्चन इस तरह से हwowताल से आएगा पिटा मैसकुलीन के नीचे हम लोगके रहे हैंगे और आपको when ऑन के नीचे खिल करना होगा ठीक है तो दोनों तरफ पी स्पेलिंग साइट मैं आपको रेडिंग करा रही हूँ किंग का फैमिनिंग जेंडर क्यू यू डबली एन क्वीन ठीक है किंग क्वीन राजा रानी S.O.N. son D.A.U. G.H.T.E.R. daughter son daughter beta betty next N.E.P.H.E.W. nephew N.I.E.C.E. niece nephew niece bhatija bhati ji H.O.R.S.E. horse M.A.R.E. mare horse mare ghoda ghodi C.O.C.K. cock H.E.N. hen cock hen murga murgi B.U.L.L. bull C.O.W. cow bull c.O.P. c.O.R. guy अब इंग्लिश वाली रेडिक मैं फिर एक बार कराती हूं बहुत ध्यान सुनेगा King Queen कई बार बोलेंगे आप लोग गोटा King Queen Son Daughter Nephew Niece Horse Mayor C.O.P. C.O.P. H.E.N. Bull C.O.P. और इधर की स्पैलिंग पूरी लर्न होनी चाहिए एक बार और स्पैलिंग देखिए Q.U.E.N. Queen Video को सुनिये और बोलिये Q.U.E.N. Queen D.A.U.G.H.T.E.R. Daughter D.A.U.G.H.T.E.R. Daughter N.I.E.C.E. Niece N.I.E.C.E. Niece M.A.R.E. Meer M.A.R.E. Meer H-E-N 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 C-O-W cow इधर की spelling भी बेटा आपको learn होनी चाहिए क्योंकि इधर का दिया जाएगा इधर का आपको खुद बिना देखे लिखना होगा आपको learn होना चाहिए ठीक है? spelling भी और feminine gender ओके बेटा यह आपका homework है इसको reading करिएगा, writing करिएगा, learn करिएगा Thank you very much